तो देख सकते हैं आप किस तरीके से यह चासी पूरी की पूरी अब सीधी हो गई है केविन और चासी का मिलन कैसे होता है अब आप देख सकते हैं और इतना बड़ा ट्रक बनता कैसे आपके बहुत साई डाउट जरूर क्लियर होने वाले हैं तरीका होता है प्रॉफर तरीका है होता है बोलते ना कि जो कंपनी में फिर टोके आता है उसका कोई जवाब नहीं है तो कैसे लगता है यह आप यहाँ पर देख लीजिए तो भाया जो इसके शुरुआत होती है चासी ड्रॉप से होती है तो यह देखे यहाँ पर कुछ-कुछ फिटिंस डालके इसे में असेम्बली लाइन पर लेके जाते हैं तो यहाँ से यह में प्रोसेस का हिस्सा शूरू हो चुका है के Cand pessoal जाते हैं तो फिया है और इसे में असेम्बली लाइन पर लीज पर लो चासी में आीव जाते है तो यह स्वाहरत कर आए में चासी तो यहाँ से लाय को यह को थाइन करेगा और इसके बार इस अ को प्रोसेस आगे बढ़ जाएगा मतलब फ्रक पूरा भूने की प्रक्रिया ने, मतलब किस तरीके से ये तर्ज हो रहा है, ये आप देख सकते हैं तो ये भाया मेन अजम्ली लाइन पर आके जुड़ गया है और अब ये आगे के तरफ बढ़ जाएगा तो भाया यहां पर क्या है कि कुछ फिटिंग कर दीगे हैं अब देख सकते हैं कमानी पट्टे किस तरीके से यहां पर लगाए गये हैं तो भाया यहां पर प्वार इस्टेरिंग गेर बॉक्स को लगा रहा हैं यहांपर बढ़ इस तरीके से से पूरा प्रसेस चलता रहता है एक प्वातनी चीज़ एक फिट कर दिया जाएगा तो इस पर यह दो काम कर रहे हैं आप इस देख सकते हैं आराम से मतलब कितना मुश्किल है तो बट यह जुटे हुए है सब लोग और यह काम अपना अपना कर रहे हैं तो इस तरीके से पुरी पुटिंग चलती रहती है और यह प्रोसेस आगे बढ़ता रहता है तो यहां पर प्रोपिलर शॉप माउंटिंग का काम चल रहा है और यह देखे यहां पर यह बेड़े हुए है इस तरीके से काम कर रहे हैं तो यह पूरा का पूरा आप देख रहे हैं जो बड़े-बड़े पार्ट रखे हुए है तो आसान नहीं होता है ट्रक का असेंब्ली एक दाम अलग होता है और यह सारे पार्ट वहां पर यह लोग फिट कर रहे हैं तो इतने बड़े-बड़े पार्ट को ले जाना आसान नहीं है तो उपर से कितने आटोमेशन मतला उपर से यह सारी चीजे हुक के जरिए वहां पर पहुंचाई जा रही है और ट्रांसमेशन बनाना कितना मुश्किल काम है आप इससे हंदाजाल लगा सकते हैं और यह सब लोग जुटे वे अपना काम कर रहे हैं यहां पर इस तरीके से तो यहां पर फ्रेंट एक्सल फिट किया जाते हैं देखे यह रखे गए हैं और यह पूरा का पूरा जो पीछे से चासी आ रहा आपको जो मैक्सिमाम इनो देते हैं पूरा का पूरा तो साफ नाउंटि वगरा यहां पर सारा पूरा का पूरा प्रोसेस किया जाता है हमाई पर समय कम है लेकिन जितना मिल रहा है हम आपको दिखा रहे हैं तो इस तरीके से यहां पर टेक्नलोजी अब शुरू हो चुके अब आगे बढ़ते हैं तो भाया यह उस जगह है जहां पर चासी को पूरा का पूरा देखे पूरा यह बिल्ड हो गया है तो इसे पूरा यह उल्टा करेंगे तो कैसे उल्टा करेंगे वह आपको दिखाता हूँ तो चासी यहां से पूरा रोटेट करेगी और यह पूरा क पूरा क्या टेक्नलोजी किस तरीके से काम करती है लिटरली बहुत मज़ा रहा है इसे देखके और शायद आपको भी अच्छा लगेगा देखके कि ट्रक ऐसे बनते हैं इतने बड़े ट्रक जो आप रोड पर देखते हैं उनका चासी किस तरीके से बनाया जाता है किस तरीके अपनी जगे लेती है कैसे पूरा का पूरा मता भी इस सिस्टम बना बनता है इनका यह आपको देखना हुआ जरूर अच्छा लग रहा होगा और यह बहुत अच्छा मज़ेदार तरीके से यहां पर यहां पर यहां पर किये जाएंगे इस सेकेंड कन्वियर पर पूरा का अब इसके आगे इसको अंजाम दिया जाएगा तो भीया यहां पर ATS लगा जाता है यानि की ATS मतलब आप्टर टीटमेंट सिस्टम यहां पर यहां पर चासी पर विल्ट किया जाता है दो तरीके के आता है यह वर्टिकल वाता है जो त्रिपर अगरा पे लोग लगाते हैं अब आगे के तरवा को लेके चलते हैं कि किस तरीके से और चीजे प्रोसेस की जाती हैं भीया सबसे इंपॉर्टेंट चीज अब इस चासी पर फिटों का एंजिन और यह देखें इंजिन जा रहा है इस तरीके यहां से लेके जा रहा है इंजिन को यहां से उठाकर और यह इंजिन अब chassis पर mount किया जाएगा और यह सबसे important part होता है और emotional part भी होता है उसको अब शक्ति मिलने वाली है मतलब जो chassis अभी निर्जियू तरीके से यहां तक पहुंची है बनके सारे fitment के साथ में अब उसको मिलने वाली है आत्मा और देखे यहां से इसको इस तरीके से लेके जा रहे हैं और यहां से जाके उस chassis पर यह build कर देंगे और यह सबसे interesting चीज़ है अगर आप देख रहे होगे तो आपको मजा आ रहा होगा literally मतलब इतने बहुत बहुता जो आप सालक पर देखते हो किस तरीके से वो बनते हैं यह समझना और जानना आपको 100% अच्छा लग रहा होगा तो भया अब बारी है radiator फिट होने की देखे रेडियेटर जा रहा है और यहां पर फिट हो जाएगा और यह radiator इस तरीके से लगता है आपको समझ में आ जाएगा और यह धीरे-धीरे करके चीज़े किस तरीके से आगे बढ़ती है यह आपको process यहां पर समझ में आने वाला है तो यह process यहां पर बहुत चुका है तो आप दिखाता हूँ यहां पर दिखे एर फिल्टर यह रखे हुए है यह पूरे के पूरे स्टैक फिट होगे इस जगे पे अब इसके बाद लग जाएगी केविन और केविन देखना भी बहुत दिल्चास होने वाला है तो यह पार्ट यहां से दिखे सब को पूरा फिटिंग हो चुका है एर फिल्टर लग चुका है यहां पर चासी पर इस्टैंड कर चुका है और यहां पर लगेगा केविन आप चलिए आपको केविन दिखाते हैं चुका zwy будемने cagnator Lif cesu n ultimate Fati आप तो भ्या यह सिगना केविन आगे है सिगना का केविन आगे है जो कि इस्कों फिठ घोगा आपको दिखातا हो किस तरिक के सिसमें फिट या जाएगा तो फूरा का पूरा फिटिंग हो चुका है वस इसको फिट करना बाकी है इसमें अलेडी सीट वागेदा सब लखी हुई है बाकी जो फिटिंग होगी वह आपको आगे दिखाता हूँ तो देखें कितने दिल्चस्प तरीके से केविन जा रहा है वहां से अपरेट कर रहे हैं वहां से बहुत दिल्चस्प लख रहा है इसे देखना वहां गेट खुले हुए हैं दोनों और अभी थोड़ी देर में यह जाके फिट हो जाएगा इस पर मतब देखें पीछे वाले पर गया और पुरा पीछे से आ रहा है इसे बोलेंगे मिलन हो जाएगा केविन और चासी का केविन और चासी का मिलन कैसे होता है अब आप देख सकते हैं और यतना बड़ा ट्रक बनता कैसे आपके बहुत साई डाउट ज़रूर प्लियर होने वाले हैं इसे देखें मुझे नहीं पता आपने कभी देखा था या नहीं बठां लिटरली यह बहुत अच्छा लगा इस कि अधर तो सब साथ में काम करते हैं तो आसेमली लाइन में किस तरीके से यह प्राइमा केविन इधर लगा रहे हैं मतलब प्राइमा केविन के इस पर शांवेयर पर आ जाएगा और इस साइड में आपको लिख चाएगा सिगना के या पर फिट हो चुका है बागाईदा औ आप समझ में आ जाएगा यहां से अगर देखेंगे और यह बहुत ही दिल्चस्प है यहां पर अगर आपने हैं आप देखने का मुखा मिले तो बहुत अच्छा लगेगा कि किस तरीके से बहुत है आप देखते हैं या यहां पर देखेंगे आप पूरा कर पो चुका है अब यहां पर घ्रलौ लगा reduce truth i लगाया जाता है इस पर देख सकते हैं किस तरीके से टायर की फिटिंग की जा रही है तो यह यहां से जा जाके और पूरा इस पे फिट हो जा रहा है तो यह इनका एक जो तरीका है जो सिस्टम है अब आपको समझ में आ गया होगा और तीन दस्मिलों 33 सिकंड में एक ट्रक य दिकलता है और पूरे प्लांस की अगर बात करें कि कई सारे से लिए चलती है तो वहां से हर मिनिट में एक ट्रक तयार हो जाता है तो भी यह शेल दिख रहे हैं आपको यह बन कि आते हैं बहार से और यहां पर एक स्वरूप लेते हैं जो की पूरा का पूरा बनाते हैं तो कैसा दिखता है कैसे बनता है और दिखाते हैं आपको तो चलिए आपको सीधे अंदर लेके जलते हैं तो भाया मैं सिगना के प्रिम लाइन पर खड़ा हूं और यहां पर वही बनाया जाता है जो कश्मर की रिक्वार्मेंट होती है तो पूरी लिस्ट कंप्यूटराइ इनको पता चलता रहता है किसकी क्या रिक्वार्मेंट है और जो रिक्वार्मेंट हो है उसी को केविन में इंप्लीमेंट किया जाता है तो चलिए दिखाते हैं किस तरीके से केविन तयार की जाती है तो चलिए भी आपको दिखाते हैं कहां से प्रोसेस शुरू होता है तो यहां पर पूरा कापूरा किस तरीके से शुरुवार के दिखाता हूँ तो यहां पर छोटी से फिटिंग के साथ में जो बेसिक फिटिंगस अर रहा है और बंध हो नज़र आएगा किस तरीके से टिम लाइन पर क्या चीज कहा पर की जा रही है तो लोक यहां पर फ़ो गया। तो टीमें यहां पर आप गया है और में हो घा पर समतियए। आगे अगे लिएक करें और की जा रहे हैं… यहां पर वाइपर किट को अब सेमल किया गया यहां पर लगा दिया गया है और आगे ऐसे धिरे-धिर करके आप एको प्रॉपर मतलब आपको एक संपूर केमिन वो नजर आएगी जो इसमें कम्प्लीट हो जाता है तो दोर हैंडल वगारा देखिए चाबी के साथ में पूरा यहां पर हो गया आला कि यह भी विंडो नहीं लगा है आगे आते जाएगे तिरे-धिरे पूरी की पूरी फिटिंग आपको समझ में आती जाएगी तो देखें यहां पर भी स्ट्रक्चर तयार कर रहें पूरा जिस पर डैश्बोर रख सकें तो आपको छोटे-छोटे मतल अगर मैं दिखाना चाहूंगा डिटेल में लेकिन आप देखें किस तरीके से पूरा यहां पर पूरा system यहां पर लगा दिया है जो इनका अपना इंपोर्टेंबेंट सिस्टम या और जो सारे आपके system होते है एसी का पूरा यहां पर फिट हो चुका है अब आगे पढ़त चीजें होती है जब आपको किसी assembly line का भ्रमण करोगे तो आपको समझ में आएगा कि एक गारी जो बनती है उसमें कितनी मेहनत लगती है लेकिन आपको बता दूँ अच्छी चीज क्या है कि इस प्लांट से लगबख साढ़े तीर मिनिट में एक ट्रक बनके तयार हो जाता ह इस प्लेट कर रहे हैं और यहां पर यह अंगर नज़र आने लगा है पुरा विल्ट होता है और चोटी-छटी चीजें मतब यहां पर आपको मैटिंग वगारा मिल जायेगी और थोड़ा और आगे आएंगे तो और पूरा प्रॉपर ये स्वरूप में आपको नजर आने लगेगा तो चोटी-चोटी चीजें जो बच रही हैं आपको आगे से complete होते मतलब देखिए किस तरीके से ये काम कर रहे हैं छोटी-चोटी बारीक चीजों का इन्होंने ध्यान रखा हुआ है और इधर देखेंगे तो काफी हता के complete हो चुका है बट ये पूरे फिक्मेंट के तरफ अपना बढ़ता हुआ चला जा रहा है तो चोटे-चोटे चीजों से आप समझ सकते हैं और अगर ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से कितनी महनत लगती है इन ट्रकों को बनाने में और ये लोग जुटे ह हाँ पर इस काम को अंजाम देने में और जब आप इस प्रोचसेस पर आएंगे तो देखें तो डेशबूर्ड वग गया है यहां पर स्टेरिंग का पूरा सेट अप आप आप देख सकते हैं इन्होंने डाल दिया है फूरा इस टेरिंग विल लगना बाकी है तो में लगाती है quem लगाती है निसके लाबा इक की सारी कें लेड़ा के में लगा धी का लिए और में राएं वह पूर से कहें लेड़ा नकाई आप कर दिया जाती है ऑट अपेर से सब्कूर्टर सब्सक्रा रहे आब सब्सक्राद कोटिया नियुक्त लगाता है आगे दिखाते हैं और क्या क्या चीजें मों लगा रहे हैने हैं अपने तयार हो गया है और बन बन के यहसा फिरेध लबान-देल से जाता है कि स्पनापधा पता है जहां पर चासी कंप्रीट होती है उस पर फिट होके भा होन निकल पड़ता है और फिर आपको सड़कों पर नजर आने लगता है यह दिलीबरी कर दी जाती है तो दोस्तों यहां पर यह सारा पूरा प्रोसेस बहुत अलग होता है और बहुत ही मेहनत वाला काम है तो जो ट्रक आप देखते हो देश के ट्रक बोलते हैं ताटा के ट्रक किस तरीके से बनते ह आपको यहां पर समझ में आ रहा होगा तो दोस्तों इस वीडियो में ने दिखाया कि ट्रक कैसे बनते हैं आपको एग्जैक्ली समझ में आ गया होगा ट्रिम लाइन कैसे है किस तरीके से चासी पर काम किया जाता है कितना डिफिकल्ट है ट्रक बनाना लेकिन उमीद करता यह पसंद आया होगा आपको फिर भी अगर कुछ और जानना चाहते हैं जुड़ना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर आके सवाल करें और ऐसे वीडियो देखने के लिए यहां पर बने रहें देखते रहें सब्सक्राइब करके रखें चैनल को और पने दोस्तों स इस वीडियो को जरू साजा करें